बोले श्री Prannath प्यारे की जय। इस मंडप में उपस्थित विद्युतगण तथा मेरे प्यारे संसार जी को मेरा Pranam Ji. आज मैं दुख के विषय में कहने जा रहा हूँ। इस संसार में हर एक चेतना सुख और आनंद के खोज पर लगा हुआ है, परंतु श्री इंद्रावती जी कहती हैं, Dukh Re Pyaro Mere Pran Ko, सो मैं छोड़ियो क्यों कर जाए, जो मैं लियो है बुलाए बुलाए। अर्थात दुख मेरे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है तथा प्यारा है। उस दुख को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ जो मैंने स्वयं अपने धनी से मांगा था। इस वाणी द्वारा दुख की उपयोगिता पर प्रकाश डाला हुआ है। मनुष्य जहाँ दुख से दूर भागना चाहते हैं, वही परमधाम की ब्रह्मात्माएं दुख की इच्छा करती हैं, क्योंकि दुख ते विरह उपजे, विरह इश्क प्रेम, इश्क प्रेम जब आया तब नेचे मिले हक। बिना दुख के हमें परमधाम के प्रीति विरह प्राप्त नहीं हो सकता, और यदि विरह नहीं तो प्रेम उत्पन्न नहीं हो पाएगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ प्रेम से ही धनी से मिलन हो सकता है। दुख का पक्ष लेते हुए कबीर जी कहते हैं, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में न करे कोई। जो सुख में सुमिरन करे सो दुख काय को होए। मनुष्य दुख में भी परमेश्वर को याद करते हैं, सुख में नहीं। यदि सुख में भी परमेश्वर को याद करते तो दुख होता ही नहीं। अवश्य ही मनुष्य दुख का सामना करने की इच्छा कम ही रखते हैं, परंतु जिसने सामना कर लिया उनको क्या प्राप्त होगा। स्वयं धामधनी कहते हैं, दुख से पीयू जी मिलसी, सुखी ना मिलिया कोई, अपने धनी का मिलना सो देखो सो होए। दुख से ही प्रीतम से मिलन होता है। सुखों में डूबकर बिना विरह प्रेम के कोई भी धामधनी को प्राप्त नहीं कर सकता। और यह तो निर्विवाद सत्य है कि दुख से अक्षाती श्री राज जी से मिलन होता है। इसलिए हमें दुख से ना घबराकर उसका सामना करना चाहिए। और धामधनी कहते हैं, यही तो ब्रह्मात्माओं का आहार है। दुख तो हमारा आहार है, औरन को दुख खाए, दुख के भागे सब फिरे, कोई बिराला साथ नवाए। अवश्य ही दुख ही हम ब्रह्मशिष्टों का आहार है, जबकि संसार के जीवों को दुख खाने को दौड़, दौड़ता है। लाखों में कोई एक ही ऐसा होगा जो दुख को अपने इष्ट का प्रसाद समझकर ग्रहण करता होगा। अन्यथा हम ब्रह्मात्मा होने के नाते दुख के महत्व को समझकर उसका साथ देना चाहिए और दुख से हमें अक्षाती से राज्य से राज्य को प्राप्त करना चाहिए।